Hello everyone, welcome back to your YouTube channel for Creative Studies. आज इस सेशन के माध्यम से हम लोग देखेंगे B A N S one eighty three के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर, जिसका नाम है पर्यटन मानवविज्ञान। इसमें हम लोग देखेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को एक्सप्लेन करेंगे। जैसा कि आप सभी जो है ना स्क्रीन पे देख के समझ गए होंगे कि ये असाइनमेंट के क्वेश्चन हैं। जी हाँ, ये असाइनमेंट के क्वेश्चन ही हैं और इसमें हम लोग जो है ना कुछ क्वेश्चन हैं जिसको हम लोग डिस्कस करेंगे। और आप सभी को पता ही होगा कि ये असाइनमेंट के क्वेश्चन जो होती है वो आपके सिलेबस से ही होता है और ये एक प्रकार का एग्जाम होती है। एग्जाम में आपको सिलेबस के अंतर्गत जो भी इंपॉर्टेंट लगता है एग्जामिनर को, तो वे क्वेश्चंस को सिलेक्ट करके आपके असाइनमेंट के एग्जाम लिया जाता है। तो हम लोग उसको भी देखेंगे और इग्नोर नहीं कर सकते हैं और इसमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाती है। लगभग एक से दो क्वेश्चन हर एक एग्जाम में देखने को मिली है, तो हो सकता है कि इससे भी एक दो आपको बहुत ज़्यादा हिंट्स मिल जाए। तो ठीक है, तो मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा। जैसे कि आज जो है सेकंड क्लास है आज इस सेशन के इस सब्जेक्ट के। इससे पहले हम लोग फर्स्ट क्वेश्चंस को देख चुके हैं, एक्सप्लेन कर चुके हैं। जो भी अभी तक फर्स्ट क्वेश्चंस को नहीं देखे हैं उसको जरूर देख लें, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ मिल जाएगा। ओके ना। चलिए, जैसे कि आज हम लोग सेकेंड क्वेश्चन को देखेंगे। सेकेंड क्वेश्चन में क्या कहता है, उपयुक्त उदाहरणों के साथ मूर्त और अमूर्त धरोहरों का वर्णन करना है। उसके बाद आज इस सेशन के माध्यम से हम लोग दो क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। जैसे कि क्वेश्चन नंबर टू और सस्तीकार सेकंड का जो ना कौन नंबर को देखेंगे, जैसे में कहा जाता है पर्यटन में प्रामाणिकता क्या है और उपयुक्त उदाहरण देकर स्पष्ट करें। तो मैंने मैं इस सेशन में दो क्वेश्चन को एक्सप्लेन करूंगा, तो आप सभी धैर्य बना के रखें। और आप सभी से एक निवेदन है, जो भी इस चैनल में न्यू है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को जरूर हिट कीजिए, ताकि जैसे ही इसके अलावा नेक्स्ट सेशन अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। जैसे कि आप सभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड जो हम लोग आ चुके हैं, जिसका क्वेश्चन हैं आपके उपयुक्त उदाहरणों के साथ मूर्त और अमूर्त धरोहरों का वर्णन करना है। यानी धरोहर क्या होता है, जैसे कि आपके जो ना होता है ना कि अरे ये जो है ना अच्छे खासे धरोहर का है, यानी कि जो उसका संस्कृति है, उसका कल्चर है, उसका नेचर है, किस टाइप से है, आप उस धरोहर से बारे में समझ सकते हैं। उसका मान, धरोहर, सरोहर, दौलत, सौलत, ये सभी चीज़ें जो है ना उसके माध्यम से ही बताया जा रहा है उपयुक्त उदाहरणों के साथ। एग्जाम्पल के माध्यम से हम लोग देखेंगे ये क्या होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे आप सभी यहाँ से ध्यानपूर्वक उत्तर से देखिए, वर्तमान में वर्तमान में सांस्कृतिक और प्राकृतिक धरोहर दोनों ही धरोहर शब्द में शामिल है। चाहे जैसे आपकी कल्चर है, आपकी नेचर है, ये सांस्कृतिक हो गया, प्राकृतिक हो गया, ये दोनों प्रकार के जो है ना ये आपके धरोहर का ही शब्द है। ये धरोहरों के धरोहर में शब्द में यानी धरोहर शब्द में से शामिल किया जाता है। ओके, अगर हम दुनिया में मौजूद सांस्कृतिक विविधताओं को समझना चाहते हैं तो हम संस्कृति को प्रकृति से अलग नहीं कर सकते हैं। जैसे अगर हम लोग दुनिया के बारे में जो उसकी कल्चर है, उसकी विविधता है, उसको हम लोग जानना चाहेंगे, समझना चाहेंगे और उसका अध्ययन करने की कोशिश करेंगे, तो उसमें हम लोग ये पाएंगे कि ये संस्कृति जो है ये प्रकृति से अलग नहीं हो सकता।
अलग नहीं कर सकते। यदि आपका कल्चर और उसका नेचर को अलग कर देंगे तो हम लोग उसकी संस्कृति को सही तरीके से नहीं समझ पाएंगे, नहीं बाहर समझ पाएंगे, ठीक है। उसके बाद आगे कहा जाता है क्योंकि पूरी तरह से तो नहीं बल्कि कुछ हद तक मानव संस्कृति पर्यावरण प्राकृतिक पर्यावरण से अनुकूलित है। यानी कि कहा जाता है कि आपका जो ना पर्यावरण हो गया, उसके बाद आपका संस्कृति हो गया, ये पर्यावरण से कुछ ही हद तक अलग है, अनुकूलित है, ना कि हंड्रेड परसेंट, मत समझ रहे हैं ना। उसके बाद कहा जाता है हालांकि जैसा कि डेरिल फोर्ड, ये एक विद्वान थे, थिंकर है, विचारक हैं, ये कहते हैं कि मानव विज्ञानी द्वारा बताया गया है, यानी साइकोलॉजी के माध्यम से बताया गया है, जो साइकोलॉजिस्ट हैं ये डेरिल फोर्ड फोर्ड ये साइकोलॉजिस्ट थे, ठीक है ना। इसके द्वारा बताया गया है कि पर्यावरण या प्रकृति संस्कृति पर एक निर्धारक निर्धारित भूमिका की वजह एक सीमित भूमिका निभाती है। यानी पर्यावरण जो हो गया, इन्वायरमेंटल हो गया, उसके बाद प्रकृति नेचर हो गया, उसके बाद संस्कृति पर जो है एक निर्धारक एक फिक्स भूमिका की तरह ये जो है इसके अलावा जो है ये सीमित भूमिका निभाता है, यानी लिमिटेड भूमिका को, योगदान को निभाता है। ओके, सांस्कृतिक धरोहर के अध्ययन के उद्देश्य निम्नलिखित हैं जो नीचे दिए गया हुआ है, उसको हम लोग देखते हैं। आपका पहला पॉइंट आपका आ जाएगा भारत में पर्यटन के लिए सांस्कृतिक धरोहर धरोहर के योगदान को समझना। नेक्स्ट आएगा सांस्कृतिक धरोहर के प्रकारों की व्याख्या करना। और नेक्स्ट आएगा सांस्कृतिक धरोहर के संरक्षण और पुनरुत्थान में संस्थानों की भूमिका को समझना। उसके बाद नेक्स्ट आएगा आपका सांस्कृतिक धरोहर के महत्व और इसे संरक्षित करने की आवश्यकता को प्रतिबंधित करना। ये सभी जो है ना आपके सांस्कृतिक धरोहर के अध्ययन के लिए जो एक मुख्य विशेषता पॉइंट हैं जो इस प्रकार मैंने बताया। ओके, और आगे कहा जाता है सांस्कृतिक धरोहर समुदायों को अपने पूर्वजों और उनके अतीत को बेहतर ढंग से समझने की अनुमति देता है। यानी सांस्कृतिक धरोहर जो है आपका, ये जो है ना जो आपके समूह है, समुदाय है, आपके पूर्वज हैं, जो दादा दादी परदादा दादी, ये सभी चीज़ों की और उसके बाद उसका इतिहास के बारे में बेहतर तरीके से हम लोग को जानने के लिए जो है ना ये समझने के लिए अनुमति देती है। ओके, उसके बाद आगे कहा जाता है साथ ही लोगों को उनके मूल्यों, मानदंडों, विश्वासों, रीति रिवाजों और पवित्र संस्थाओं से जुड़ने की स्वीकृति भी देता है। यानी उसके जो इतिहास में जो चीज़ें हैं, जैसे उसके रीति रिवाज कैसी थी, उसके कल्चर कैसी थी, उसका नेचर कैसी थी, उसका व्यवहार कैसे थे, उसके विश्वासों कैसे थे, उसके पवित्र स्थान कौन कौन से थे, उसके बाद उसका मानदंड क्या हुआ करते थे, इसके साथ जो है सभी चीज़ों को एक साथ जुड़ने की स्वीकृति देते हैं। इसके जानने के लिए हम लोग को इकट्ठा किया जाता है इसके बारे, ठीक है। उसके बाद आगे कहा जाता है इन धरोहर स्थलों की उपस्थिति कलाकृतियों और उसके भौगोलिक और ऐतिहासिक परिवेश के बीच एक कड़ी को दर्शाता है। इसकी जो है धरोहर जो है ये वहाँ के स्थल, उसकी उपस्थिति, उसकी कलाकृति, जैसे आपका होता ना कि भरतनाट्यम नृत्य, ये सभी जो ना उसका कलाकृति जो है आपका, जो आपकी कला होगी, उसकी कृतियों और भौगोलिक दशा, वहाँ की क्षेत्र कैसी है, भौगोलिक दशा कैसी है, उसके तो वहाँ की ऐतिहासिक कैसी है, परिवेश के बारे में जो वह एक प्रकार का कड़ी को दर्शाता है जन, ठीक है ना। उसके बाद उदाहरण के लिए जैसे बताया जा रहा है भारत के लिए ताजमहल और कोणार्क मंदिर जैसे धरोहर स्थलों की उपस्थिति गर्व की भावना पैदा करती है। जैसे आप अपना भारत देश में दो बहुत ही भयानक अच्छी और मतलब धरोहर चीज़ है। आपका होता है ना ये भारत का धरोहर है, आप बोलोगे ना आपके पास मान के चलो एक अच्छा सा घर है तो बोलोगे कि ये आपके बारे में नाम लेकर बोलेगा आपके नाम का ये आपका धरोहर है। जैसे मेरा नाम अभिषेक है, आप सभी जानते ही होंगे, ये अभिषेक का धरोहर है। जैसे F C F F C S के बारे में बताया गया ना, for Creative Studies का, ये अभिषेक सर का ये धरोहर है। ओके, उसी तरह कहा जाता है भारत के लिए जो ताजमहल है एक प्रकार का धरोहर है, धरोहर स्थल है। उसके बाद कोणार्क मंदिर भी ये धरोहर स्थल है। आप धरोहर के बारे में समझ गए। उसके बाद इसकी उपस्थिति में हम लोग गर्व करते हैं कि नहीं हमारे यहाँ भी ताजमहल जैसे धरोहर स्थल है, कोणार्क मंदिर के जैसे धरोहर स्थल है, तो इसके बारे में हम लोग को गर्व होती है, हैं, ठीक है। उसके बाद अतीत और वर्तमान को एकजुट करते हुए सामान्य धरोहर के माध्यम से जुड़ी हुई है। ये अतीत यानी वर्त चाहे इतिहास हो, ताकि ये शाहजहाँ के शासनकाल में बनाया गया था ये ताजमहल, और अभी वर्तमान समय में जो ना काफ़ी वर्षों के बाद भी इसमें जो है एकजुट करते हुए सामान्य धरोहर के माध्यम से ये जुड़ी हुई है। और ऐसे धरोहर स्थल एक राष्ट्र के रूप में सामान्य स्वामित्व जिम्मेदारियों की भावना पैदा करते हैं। इसमें जो ना एक बेहतरीन सामुदायिक रूप में स्वामित्व तरीके से उसकी जिम्मेदारी को भावना को पैदा करते हैं जो उन्हें संरक्षित और बढ़ावा देता है। जैसा कि बेनेडिक्ट एंडरसन जैसे सामाजिक वैज्ञानिकों ने राष्ट्र को एक निर्माण के रूप में परिभाषित किया है। ये राष्ट्र को जो है एक राष्ट्र को एक निर्माण के रूप में परिभाषित किया है कि नए नए राष्ट्रों का निर्माण होता है उसकी तरह से परिभाषित किया है। और सांस्कृतिक धरोहर एक ऐसा तंत्र है जो इस तरह से के निर्माण के लिए योगदान देता है। ये सांस्कृतिक धरोहर जो है ना ये एक ऐसा तंत्र है, मूल तंत्र है जो इस तरह के निर्माण के लिए योगदान देता है कि राष्ट्र के निर्माण के लिए योगदान देता है, इसके बारे में कहा गया है। क्योंकि यह कुछ वस्तुओं को सामान्य संपत्ति के रूप में पहचानता है। ये जो कुछ वस्तुओं को जो है सामान्य नॉर्मल संपत्ति के रूप में पहचानता है, एक वस्तु जिसका एक सामुदायिक स्वामित्व है जो और अस्तित्व से संबंधित है राष्ट्र कहलाता है। एक जो है ना जिसका सामूहिक स्वामित्व हो और अस्तित्व हो, ये जिससे भी संबंधित हो एक राष्ट्र कहलाता है। यदि हम कहते हैं कि ताजमहल भारत का है तो हम इसके द्वारा भारत बनाने में मदद कर रहे हैं, ठीक है, ये बातें हैं। उसके आगे कहा जाता है एक राष्ट्र के लिए अनिवार्य है कि इस पहचान को बनाए रखने के लिए वह ऐसी सामूहिक स्वामित्व वाली वस्तुओं के बारे में ज्ञान का संरक्षण और प्रसार एक राज्य उद्यम के रूप में जान होना चाहिए। इसके बारे में कहा जाता है एक राष्ट्र के लिए ये अनिवार्य है, ये जरूरी है कि उसकी पहचान को बनाए रखने के लिए जो है ना, जैसे भारत ही है उसको पहचान बनाने के लिए जैसे एक ताजमहल है, ताजमहल धरोहर स्थल है, उसी तरह से कहा जा रहा है कि ऐसी सामूहिक स्वामित्व की वस्तुओं के बारे में ज्ञान प्राप्त करना चाहिए, उसकी संरक्षण करना चाहिए, उसका प्रसार करना चाहिए, जैसे कि राज्य उद्यम के लिए रूप में होना चाहिए। ओके, उसके बाद इसे व्यक्तियों के रूप में छोड़ी नहीं जाना चाहिए। इसको जो एक व्यक्ति एक रूप में इसको नहीं छोड़ सकते हैं, उसको हम लोग रूप में उदाहरण के रूप में एक स्वीकृत करना चाहिए। राज्य अपने औपचारिक संस्थाओं जैसे भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के माध्यम से काम करता है। राज्य जो है अपना राष्ट्र जो है अपने औपचारिक संस्थाओं को एक भारतीय पुरातत्व जो इतिहास में जो सर्वेक्षण किया गया है इतिहास के माध्यम से, वो संस्कृति के माध्यम से वो कार्य करता है। उसके अलावा स्थानीय स्वयंसेवक और सामुदायिक निवासी धरोहर स्थलों के संरक्षण और पुनरुत्थान में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये जो है उसका स्वयंसेवक जो होती है वहाँ के जो जिसको स्वयं काम करने के लिए जो दिया जाता है व्यवस्था किया जाने के लिए, उसके सामूहिक धरोहर को जो ना वहाँ के संरक्षण के लिए पुनरुत्थान के रूप में महत्वपूर्ण निभाते हैं। वे सामान्य जिम्मेदारी और आत्म जागरूकता की भावना पैदा करते हैं। ओके, जो स्थानीय आबादी की कार्यवाही में अनुवादित हो जाते हैं। ठीक है, जो बदले में एक राष्ट्र के नागरिकों के रूप में कार्य करने के लिए प्रेरित होते हैं, जिससे उन्हें लगता है कि वे राष्ट्र से संबंधित हैं। ठीक है, ये बातें कही जा रही है, समझ गए। उसके बाद आगे कहा जाता है स्वामित्व और जिम्मेदारी की भावना राष्ट्र के साथ पहचान की भावना सीधे अनुपातिक है। स्थानीय लोगों की शक्ति का उपयोग करने के लिए सरकारी और गैर सरकारी संस्थाओं यानी कि एन जी ओ स्थानीय लोगों के सांस्कृतिक अधिकारों को और विकास की उनकी धारणा का सम्मान करना चाहिए। जैसे आपका स्थानीय लोग या वहाँ के क्षेत्र के लोग हो गए, उसकी शक्ति का उपयोग करने के लिए जो है ना सरकारी हो या गैर सरकारी, एक होता है ना एन जी ओ चल रहा है, एन जी ओ के माध्यम से ये भवन बन रहा है, ये मंदिर बन रहा है, उसी के माध्यम से कहा जा रहा है वहाँ के स्थानीय लोगों के सांस्कृतिक अधिकारों को काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस करना चाहिए, उस उसके उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस करने की ध्यान देना चाहिए। ओके, और उसकी सम्मान भी करना चाहिए ताकि धरोहर को प्रभावी ढंग से संरक्षित किया जा सके। साथ ही साथ स्थानीय लोगों के हित और वैध अधिकारों और सुरक्षा को खतरे में ना डालें। यदि लोग अधिकारहीन महसूस करते हैं तो वे अपनी जिम्मेदारी की भावना उसी अनुपात में खो देंगे। यदि कोई व्यक्ति अगर अधिकारी के रूप में है लेकिन उसको जो है सभी चीज़ें जो है अधिकार करने के लिए नहीं महसूस करने देता है, तो ये बातें कही जा रही है कि वो इस अनुपात को जो छोड़ देगा या खो देगा, जैसे कि वे असंतुष्ट महसूस करते हैं। ठीक है, यदि स्थानीय लोगों को बताया जाता है कि किसी निश्चित वस्तु या क्षेत्र पर उसका कोई अधिकार नहीं है तो उन्हें उनकी देखभाल करने की कोई मजबूरी महसूस नहीं होगी। यदि आप मान के चलो क्षेत्र स्थल पर आपको पहले अधिकारी बना दिया जाएगा और उसके बाद जो है ना अधिकारी बनाने के बाद जो है ऐसा महसूस कराएगा कि नहीं वो अधिकारी है सिर्फ नाम का है, काम का नहीं, तो ये बातें कही जा रही है उसको जो ना ये अगर आप अधिकारी के रूप में काम करने नहीं देंगे तो वो क्या करेगा, वो जो ना इसका देखभाल करने में असहज महसूस करेगा। ठीक है, इसमें विशेष विशेषज्ञों की भूमिका लोगों को धीरे धीरे रास्ता दिखाने और सलाह देने की होनी चाहिए, जिससे लोगों को यह ना लगे कि उन पर कार्य ज़बरदस्ती थोपा गया है। ठीक है, यही बातें कही गई है। तो इसके बारे में हम लोग धरोहर मन धरोहर के बारे में देख चुके हैं। और नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए रहेगा यहाँ, जैसे कि देखिए सत श्री अकाल सेकंड में जैसे मैंने बताया था पर्यटन में प्रमाणिकता क्या है, उदाहरण के देकर स्पष्ट करना है। अब हम लोग इसको देखते हैं। ठीक है, इसके उत्तर से देखिए क्या कहा जा रहा है, यानी कि परमान पर, पर्यटन में प्रामाणिकता क्या है। इसके देखिए प्रामाणिकता आमतौर पर मूल, वास्तविक, सच्चा आदि के अर्थ में उपयोग की जाती है। ठीक है, ये प्रामाणिकता मतलब होगा प्रूव्ड जो है आपके, जैसे सबूत जो है आपका प्रूव्ड जैसे करना हो तो किस पे किया जाएगा, आपको जो सच है, जो वास्तविक है, जो रियल में है और मूल रूप से जो है सही है उस पर करता है। ठीक है, लेकिन पर्यटन में जो है प्रामाणिकता का अर्थ वास्तविक सच्चाई नहीं है, सिर्फ वो जो है ना सही तरीके से जो वास्तविक सच्चाई है वो नहीं है, बल्कि एक सच्चाई है जिसे पर्यटक देखना चाहते हैं। यानी कि पर्यटक के माध्यम से जो सच्चाई होती है उसको वे देखना चाहते हैं, उसके माध्यम से वो प्रामाणिकता है, ना कि जो अदालत में पेश किया जाता है सबूत, गवाह और जो सच्चाई है उसके माध्यम से जो उसको उसका जो है ना क्या गुनाह किया है, उसके बाद क्या सजा देनी चाहिए या बेगुनाह साबित किया जाना चाहिए, इसके माध्यम से जो कहता है वो नॉर्मल है। उसके बाद पर्यटक में कहा जाता है कि पर्यटक में जो ऐसी सच्चाई को माना जाता है जो वास्तविक सच्चाई नहीं है, बल्कि एक सच्चाई है जिसे पर्यटक खुद देखना चाहती है। ओके, उसके बाद कहा जाता है पर्यटक के लिए प्रमाणिक कुछ ऐसा हो सकता है पर्यटक न ने सपना देखा हो, जैसे कि कुछ ऐसा हो जाता है कि नहीं होता है भयानक, जैसे अरे बड़े बड़ी भयानक सपना देखे रे बाबा, तो उसी तरह कहता है पर्यटन के लिए जो प्रमाणिक कुछ ऐसा हो सकता है जो एक सपना के रूप में हो। ओके, जैसा कि गिसॉल्व एक विद्वान थे, थिंकर थे और ये मन साइकोलॉजिस्ट भी थे, ठीक है, अपने लेख में एक परिदृश्य का वर्णन करते हैं। प्रामाणिकता इसके इस बारे में है कि पश्चिम के लोग कुछ ऐसे स्थानों में ईमानदार लोगों की छवियों को अपनाते हैं, यानी कि पश्चिम के लोग जो हैं, पश्चिम देश के लोग जो हैं, उसमें कुछ स्थानों के बारे में ईमानदार लोगों की छवियों के बारे में अपनाते हैं, बताते हैं। जैसे कि ईमानदार उत्पादकों का उत्पादन करने के लिए पृथ्वी पर ईमानदारी से काम करते हैं, जहां परमाणु रिएक्टर हो, ट्रेड यूनियन हो या ट्रैफिक जाम, इन सभी चीज़ों के लिए जगह नहीं है। यानी कि जो अभी सही तरीके से पृथ्वी पर सही तरीके से वो ईमानदारी तरीके से कार्य करता हो, तो उसके अनुसार जो ना पर्यटन में प्रामाणिकता है। ओके, उसके बाद आगे कहा जा रहा है कि पर्यटक अतीत को वर्तमान में देखने की कल्पना करता है, यानी पर्यटक जो है वो जो बीती हुई हालात में हुई थी वो प्रेजेंट में वही देखना चाहता है। ठीक है, उसके बाद पर्यटन में प्रामाणिकता का अध्ययन तीन सैद्धांतिक दृष्टिकोण से किया गया है, वस्तुवाद, रचनावाद और उत्तर आधुनिकतावाद। ठीक है, इसके आधार पर मानव शास्त्रियों ने पर्यटन के में प्रामाणिकता के निम्नानुसार समझने की कोशिश की है। जैसे कि आपका देखते हैं वस्तुवादी सिद्धांत, इसमें क्या कहा जाता है, इस सिद्धांत के अनुसार, मैं थोड़ा और जूम कर दे रहा हूँ, इस सिद्धांत के अनुसार प्रामाणिकता प्रामाणिकता दिमाग की नज़र से मुक्त है। यानी कि ये जो है वास्तु वस्तुवादी सिद्धांत जो है, इस सिद्धांत के अनुसार जो कहा जाता है जो प्रूव्ड है प्रामाणिकता है वो दिमाग की नज़र से फ्री है, मुक्त है, आज़ाद है। ओके, यह आंतरिक रूप से उस वस्तु के रूप में मौजूद होता है जिस स्थान का दौरा किया जाता है। ये वो यह जो है उस वस्तु के रूप में देखता है, वह उस रूप में वो मौजूद है जिस स्थान का वो दौरा करना चाहता है, वो वहाँ पे जो है ना पलायन करना चाहता है। और जो सीधे आगंतुक या पर्यटक की धारणाओं से जुड़ा नहीं होता है, जो सीधे तरीके से जो वो पर्यटक की धारणा से जुड़ा हुआ नहीं होता है।
इसलिए प्रामाणिकता एक तथा तथात्मक विशेषता के रूप में मौजूद है। ओके, दो अमेरिकी विद्वानों जैसे कि बर्स्टीन और मैकमिलन ने उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी के दशक में इस वास्तववादी सिद्धांत का आकलन किया था। इसके बारे में इन्होंने ये दोनों जो है अमेरिकी विद्वानों ने बताया है पर्यटन के बारे में। उसके बाद बर्स्टीन के अनुसार उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में कहा है कि पर्यटक हमेशा अमान्य वस्तु की तलाश करते हैं, अमान्य वस्तु की तलाश करते हैं और इस तथ्य के प्रति सचेत रहने रहते हैं कि मेजबान स्थान एक छद्म घटना प्रदान करता है, प्रमाणिक एक प्रकार से निर्मित है, इसलिए वास्तव में अमान्य है। ये बर्स्टीन का कथन था। ओके, उसके बाद बर्स्टीन ने निष्कर्ष निकाला, इसके बारे में कहता है कहता है कि वास्तविकता में पर्यटक अप्रामाणिकता की तलाश करते हैं। हालांकि मैकमिलन उन्नीस सौ छिहत्तर में अहम अहम असहमत होते हुए उसकी बात रखी कि प्रामाणिकता की तलाश में पग्रही आधुनिक पर्यटक इसलिए प्राचीनता और प्रकृति की तलाश करता है। ठीक है, तो ये बातें दोनों की बातों में जो है पर्यटक के बारे में कहा जाता है और उसकी प्रामाणिकता के बारे में कहा जाता है। अभी तक आधुनिकता से छू अछूता है, उन्नीस सौ छिहत्तर के बारे में कहा जाता है। ये ऐसे पर्यटकों को धार्मिक तीर्थयात्री कहता है। वे दोनों इस बात पर सहमत हैं इसकी पर्यटक द्वारा वास्तव में देखा जाता है वह अप्रामाणिक है। जो हम लोग जैसे पर्यटन के बारे में कहा ना कि पर्यटन जो है पर्यटन जो है वो वास्तविक सच्चाई नहीं है, बल्कि वो खुद जो है ना एक सच्चाई के रूप में ये जो है वो जिस जिसे पर्यटन देखना चाहते हैं वो सच्चाई नहीं है, बल्कि देखिए ये जो है पर्यटक सोचता है जो सपना में देखे हों वो वो उसका प्रामाणिकता है। तो उसके बारे में कहा जाता है वास्तविकता जो है आपका बर्स्टीन हो गया, उसके बाद मैकमिलन है, इसके माध्यम से कहता है कि ये एक धार्मिक जो है तीर्थकर यात्री कहलाता है। इसमें जो है पर्यटक जो है वे दोनों इस बात पर सहमत हैं। ओके, तो ये बातें कही जा रही है इसके बारे में, पर्यटक के प्रामाणिकता के बारे में, आखिर पर्यटक क्या होता है। तो ठीक है, तो यही बातें हैं। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है इस तरह से, और आप सभी को पता ही होगा कि ये जो है ना आपके क्वेश्चंस जो है ना टेन टेन मार्क्स के आएंगे, दस दस नंबर के आएंगे। ओके, उसके बाद ये टोटल पचास नंबर के एग्जाम पूछे जाएंगे। उसके बाद टोटल दो घंटे का समय दिया जाएगा, समझ रहे हैं, इसलिए आपको दस दस नंबर के मार्क्स पूछे पूछे जाएंगे। तो इस तरह से आपके क्वेश्चंस आएंगे। तो हम लोग इस तरह से देखा जाए तो असाइनमेंट के क्वेश्चन नंबर थ्री तक देख चुके हैं और कुछ बचा हुआ है उसको हम लोग नेक्स्ट सेशन में बहुत ही जल्द इसको कवर कर लेंगे। ठीक है ना, तो आप हमारे साथ जो है ना जुड़े रहिए। तो और बहुत ही जल्द इस नेक्स्ट सेशन भी अपलोड होने वाली है। और चैनल में जो भी न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को जरूर हिट करना और बेल आइकन को जरूर हिट करना ताकि जैसे ही नेक्स्ट सेशन अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके, और प्लीज़ सेशन अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर देना और कमेंट के माध्यम से जो भी डाउट हो, जो भी दिक्कत हो और एक्सप्लेनेशन कैसा रहा इसके बारे में ज़रूर कमेंट करना और अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you.